सो गाइस, आप देख रहे हैं big boutique. aaj ki video mein हम कवर करने वाले हैं सिंपल यानी sada blouse ki cutting. बहुत लोगों की डिमांड थी कि sada blouse ki cutting बताइए, सिंपल ब्लाउज की कटिंग, वो भी प्रोफेशनल तरीके से। तो इसमें मैं पूरी बारीकी से कवर करूंगा और प्रोफेशनल तरीका बताऊंगा, जो नया से नया बंदा और जुना से जुना जो पुराने हैं वो सभी लोग इजी ढंग से कटिंग कर पाएंगे, ठीक है। तो उसमें से ही कुछ लोगों की जो मेजरमेंट आया था कि हमें इस मेजरमेंट की बताइए, उस मेजरमेंट की बताइए, तो इसके अकॉर्डिंग मैंने ये मेजरमेंट लिख लिया है, ठीक है। मैं साथ में मैं ये भी बताऊंगा कि कपड़ा कैसे बिछाना है आपको और किस तरीके से फोल्ड करना है और किस तरीके से उस पर कटिंग करना है, ठीक है। ये हमारा देखिए एक समझ लीजिए ब्लाउज का पीस है। सादा ब्लाउज के लिए एकदम सादा प्लेन कपड़ा होता है ज़्यादातर, तो इस तरीके से मैंने ले लिया इसको। उसमें से ही एक व्यक्ति का जो है मेजरमेंट है, देखिए पूरी मैंने मेजरमेंट लिखी है, ध्यान से देखिएगा। शोल्डर उन्होंने नहीं दिया था मेजरमेंट में, तो शोल्डर मैंने बारह इंच लिया है और लंबाई उनकी चौदह इंच है, ध्यान से समझिएगा। कमर जो है बत्तीस इंच है और सीना छत्तीस है, बाजू की लंबाई जो है वो चार इंच है और बाजू की गोलाई बारह इंच है, पीछे की गला नौ इंच है। तो आगे के गला जो है हम लगभग साढ़े छः इंच सात इंच रखेंगे, ठीक है। इस मेजरमेंट के हिसाब से हम कटिंग करेंगे। अब वो उनका मेजरमेंट उन्होंने बताया नहीं कि ब्लाउज से लिया है कि बॉडी से लिया है, लेकिन हम इसके ब्लाउज से लिया हुआ माप के हिसाब से इसको कटिंग करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला काम हम जो करेंगे वो बैक की कटिंग करेंगे। बैक की कटिंग करने के लिए पहले हम एक सीधी निशान लगा लेंगे। ये जो हमारा टेढ़ा मेरा कपड़ा है ये साइड हो जाए, ठीक है, इस तरीके से। शोल्डर हमारा बारह इंच है तो हम छः इंच पे निशान लगा लेंगे, ठीक है। और एक छः इंच पे निशान हम यहाँ पे भी लगाएंगे। सबसे दूसरा, अगर चेस्ट हमारा छत्तीस इंच है, समझ रहे हैं, चेस्ट हमारा छत्तीस इंच है तो हम इसका छः से डिवाइड करेंगे तो छः इंच आएगा। उन्होंने गोलाई में ही मापा है तो मैं अपना मेथड बता रहा हूँ, तो छः इंच यहाँ पे हम रख लेंगे। बाकी आप अगर ब्लाउज से गोलाई माप लेते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपको रखना है, ठीक है। अब अगर ये छः इंच वाला जो कैसा गोलाई निकालते हैं आर्म होल की, ये वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में इस तरीके का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने जो छः इंच मापा है, फिर यहाँ पे भी हम छः इंच ऐसा माप लेंगे, ठीक है। और ये दोनों को हम सीधा कर लेंगे, ओके। उसके बाद यहाँ हम नौ इंच मापेंगे तो नौ चौक छत्तीस इंच, ठीक है, ध्यान समझिएगा अभी। और उसके बाद हम इसको भी हम ऐसा मिला देंगे सीधा, ओके। और फिर एक इंच मार्जिन रख लेंगे सिलाई के लिए। उसके बाद इसकी लंबाई जो है हमारा टोटल वो चौदह इंच है, तो इसको हम रखेंगे पंद्रह इंच, ठीक है। पंद्रह इंच पे दो निशान लगाएंगे, आधा इंच हमारा ऊपर मार्जिन चला जाएगा और आधा इंच नीचे जाएगा। इसमें जो पट्टी है वो अलग से लगाना है आपको, जो नीचे जो पट्टी लगाते हैं यहाँ पे, ये वाली पट्टी वो अलग से आपको देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाना है और एक इंच पे और एक निशान लगाना है। ये हमारा डॉट का निशान हो गया बैक का। ये अगर अलग अलग साइज के हिसाब से साढ़े तीन, पौने चार, सवा तीन यही रखना है, इससे ज़्यादा नहीं रखना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, हमारा बत्तीस इंच कमर है तो आठ इंच होता है और एक इंच ये नौ इंच, तो हम ऐसा नौ इंच पे निशान लगा देंगे और एक इंच सिलाई की मार्जिन। ओके, समझ गए। अब हमारा जो गला है इसमें नौ इंच का है, ठीक है, तो हम यहाँ से नौ इंच ही मेजरमेंट करेंगे, क्योंकि जब यहाँ पे आधा इंच दबेगा तो यहाँ पे अपने आप आधा इंच कवर कर लेगा, तो नौ इंच पे ही हम इसको निशान लगाएंगे। और नेक जो है इसका हम अढ़ाई इंच रखेंगे तो दबने के बाद तीन इंच नेक हो जाएगा, यानी छः इंच टोटल हो जाएगा, ठीक है। तो दस इंच, नौ इंच पे हम एक और निशान लगाएंगे और अढ़ाई इंच पे एक और निशान लगाएंगे, ठीक है। अब ये दोनों को हम ऐसा सीधा कर लेंगे। अब ध्यान देने वाली बात है, इसको हम गला गोल कर देते हैं, आप आपके अकॉर्डिंग जैसा रखना चाहे रख सकते हैं, ठीक है। अब जो यहाँ पे जिन लोगों को जो यहाँ पे जो है लूज हो जाता है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे उनके लिए यही समस्या है, मेन समस्या, जो बैक का गला डीप होता है जिसमें उसमें ये वाली भाग जो है ये ऐसा कटने के बाद ऐसा हट जाता है, वो काट के मैं बताऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या आपको क्या करना है, यहाँ पे आधा इंच कम रखना है, देखिए आधा इंच कम कर देना है यहाँ पे, और दो इंच समझ लीजिए दो इंच नीचे यहाँ पे, तो ये निशान सेम जो ये निशान है वो निशान हम यहाँ भी दे देंगे और एक इंच यहाँ पे, फिर इसको इसको हम ऐसा रखेंगे, ठीक है, ऐसा। फिर यहाँ से इसको हम सीधा कर देंगे, ठीक है। समझ में आ गया ये चीज़। ये हमारा बैक का पल्ला है, तो हम इसके जो गोलाई देंगे और नॉर्मल गोलाई दे देंगे, ठीक है, एकदम नॉर्मल सा गोलाई। और यहाँ पे जो है थोड़ा सा इसको क्रॉस करेंगे। इसको क्रॉस इसलिए करना है कि जब यहाँ डॉट मारोगे तो ये सीधा हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है, और ये भाग कर इधर हो जाएगा तो यहाँ पे ये कवर कर लेगा। ओके, इसके हिसाब से आपको जो है कम करना है। समझ लीजिए जहाँ तक ये गला आया है तो वहाँ से यहाँ तक कम करना है, बाकी ये सीधा रखना है। ये चीज़ आप समझ गए अच्छे से। और इसकी जो लंबाई जो होता है नॉर्मल ये चार इंच तक, और इधर से भी चार इंच ये सेंटर होगा। तो अब इसको कैसा करना है, डॉट ऐसा डॉट मारना है, ऐसा, ठीक है। अब हमारा दोनों तरफ सेम जगह पे डॉट आना चाहिए, उसके लिए ऐसा एक पॉइंट सुई लेना है या कोई भी मोटा चीज़, ऐसे ऐसा कपड़े में होल कर लेना है। ये कपड़ा फटेगा नहीं आपका और ना ही ख़राब होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा ऐसा। तो इससे क्या होगा कि आपको दोनों साइड का सेंटर एक जैसा मिल जाएगा, ठीक है। अब ये चीज़ क्लियर है आपको डाउट। अब हम इसको cutting कर लेंगे। बैक काटना एकदम सिंपल है। एक चीज़ मैंने आपको और बताना भूल गया था कि जो ये पैक भाग है, पहले बैक की cutting करना है तो इस तरीके से देखिए डबल फोल्ड कपड़ा है तो कपड़ा को आपको सेम ऐसा बिछा लेना है और इस साइड कर लेना है। अगर जिनकी साइज हैवी है, हैवी साइज है तो उनके लिए मैं अलग से अभी बताऊंगा कि कैसे cutting करना है, वो लास्ट में बता दूंगा। हैवी साइज के लिए कपड़ा आपको कैसा बिछाना है। अब इसको रखेंगे हम साइड में। अब गले की cutting करेंगे। ये गले की cutting हमने कर दिया, ठीक है। अब जब आप ध्यान दीजिएगा क्या होता है कि गला जब बढ़ता है ना, तो जब पहनोगे तो ये चीज़ जो है ऐसा हो जाता है, ऐसा। तो ये बढ़ गया तो इसीलिए यहाँ पे लूजिंग हो जाता है। आप परफेक्ट cutting करेंगे लेकिन ये ब्लाउज जो है वो लूजिंग हो जाता है। तो आपको ये चीज़ क्लियर हो गया। अब हम यहाँ कट लगा लेंगे ताकि हमें पता चले कि यहाँ से हमको सिलाई लगाना है, और यहाँ पे भी कट लगा लेंगे इस तरीके से। फ्रंट की भाग के लिए इसको सीधा ऐसा उल्टा कर लेना है अपने साइड, ठीक है। और यहाँ पे एक निशान लगाना है सीधा। इससे क्या होगा कि आपका कपड़ा जो है एक्स्ट्रा है वो हट जाएगा, ठीक है। उसके बाद इस पल्ले को ऐसा रखेंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा आप। एक्स्ट्रा टेढ़ा मेढ़ा कपड़ा है, इसके लिए मैंने निशान लगाया है। और इससे आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है आपको फ्रंट का पल्ला, और इसको ऐसा रख देना है। ध्यान से देखिएगा, ये भाग जो है, ये भाग कम और ये भाग ज़्यादा क्रॉस करना है। क्यों क्रॉस करना है? क्योंकि यहाँ पे जो है हम डॉट मारेंगे तो ये भाग कवर करेगा, ठीक है। यहाँ पे यह चीज़ ध्यान दीजिएगा आप, यहाँ समझिएगा, यहाँ पे आधा इंच, यहाँ पे पौना इंच ऐसा रखना है ताकि यहाँ पे डॉट मारेंगे हम तो ये कवर कर लेगा, ओके। तो आप सिंपल तरीका समझिएगा एकदम आराम से। इतना आपको ऐसा बिछा लेना है और क्या करना है, सीधा ऐसा निशान लगा लेना है, ओके। यहाँ पे भी ये निशान लगा लेना है आपको, समझ गए। अब इसको हम सीधा कर लेंगे ऐसा, ठीक है, एकदम बराबर सीधा कर लेंगे। देखिए ऐसा जितना दोनों है उतना मार्किंग लगाने के बाद अब गला जो है हम यहाँ से सीधा सीधा छः इंच दे देंगे या साढ़े छः इंच, ठीक है, ऐसा। और ऐसा, ठीक है। और सेम तरीके से हम इसको cutting करेंगे। और आर्म होल भी हम पहले बराबर काट लेंगे। बराबर यानी क्या करना है आपको, यहाँ पे आधा इंच छोड़ देना है। ध्यान से समझिएगा एक चीज़, ये देखिए मैंने जो है आर्म होल में यहाँ पे फ्रंट की पल्ला में आधा इंच ज़्यादा रखा है। ये क्यों ज़्यादा रखा गया है ये, क्योंकि यहाँ पे जब टक्स मारेंगे तो ये अपने आप कम होके और आर्म होल जगह पे आ जाएगा, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे जो बैक के पल्ला में जो डॉट लगाया हमने उसके सामने सामने यहाँ पे आपको निशान लगा लेना है, ठीक है। अब इसको हम हटा देंगे। हटाने के बाद ये चीज़ ध्यान से समझिएगा, यहाँ से यहाँ आपको 10 इंच पे एक निशान लगाना है और इधर से 4 इंच पे, ठीक है, यानी मार्जिन छोड़ने के बाद 4 इंच, हाँ, तो ये साढ़े चार हो जाएगा। तो यहाँ पे एक निशान लगा लेना है, ये हमारा बस्ट पॉइंट हो जाएगा। अब जिनकी बस्ट ज़्यादा बड़ा है, जिनकी बस्ट ज़्यादा बड़ा है उनको डॉट उसके हिसाब से ज़्यादा लगाना है, ठीक है। वो चीज़ मैं बताऊंगा, अभी समझाऊंगा कि कैसे लगाना है ज़्यादा। हम्म, तो ये चीज़ निकाल लेना है। जिनकी साइज़ इससे छोटी है उन पौना इंच यानी पाव इंच कम कर लेना है, जिनकी साइज़ बड़ा है वो पाव इंच बढ़ा लेना है। यानी समझ लीजिए अगर 34 का है तो पौने दस कर ले, अगर 36 38 का है तो सवा दस कर ले, साढ़े दस कर ले। ये चीज़ का यही मेजरमेंट निकालना है। इसके लिए भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका है, अगर नहीं देखा आपने तो ये वीडियो भी डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक दिया हुआ है, देख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ सबसे समझने वाली बात है, ये बस्ट पॉइंट निकल गया है तो क्या करना है आपको कि एक कोई भी ऐसा गोला चीज़ राउंड में ले लेना है। समझ लो कि एक छोटे बच्चे की बैंगल्स होता है, बांगड़ी चूड़ी, उसके हिसाब से यहाँ पे राउंड निशान लगा लेना है। राउंड निशान कितने पे लगाना है, अगर बड़ा साइज है तो सवा इंच, अगर छोटा साइज है तो 1 इंच, अगर उससे बड़ा है तो 1.5 इंच, ठीक है। तो हम सवा इंच के हिसाब से निशान लगाते हैं, चारों तरफ निशान लगा लेना है आपको सवा इंच पे, इसके आजू बाजू में, ठीक है। 4 निशान हम लगाएंगे सवा सवा इंच का, ओके। अब इसके सामने जहाँ पे यहाँ से बस्ट पॉइंट निकला है, आप स्केल रख रख देख लेना ऐसा, तो इसी जगह पे एक निशान ऐसा लगा देना है, ये वाला, ठीक है, ये निशान। और एक तो ये लगा हुआ ही है। और यहाँ पे क्या करना है आपको कि यहाँ से यहाँ मापना है, यहाँ से यहाँ, तो हमारा यहाँ से यहाँ जो है वो आ रहा है 10 इंच, तो इसको हम रख लेंगे 5 इंच आधा होता है और 1 इंच और नीचे यानी 4 इंच पे, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे। और इसको जहाँ पे आर्म होल की पॉइंट आता है वहाँ पे, हाँ, ये हो गया। अब समझिएगा ध्यान से कैसे मैं निशान लगाता हूँ। ये दोनों सेंटर में आ जाएगा तो यहाँ से, ठीक है, और ये आ जाएगा यहाँ से, और ये आ जाएगा यहाँ से और ये यहाँ से, समझे? अब समझिएगा ध्यान से, ए ए ए और ए, ठीक है। इस तरीके से आपको निशान लगाना है। अब ये निशान थोड़ा सा और क्रॉस जाएगा, ऐसा जाएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा ऐसा, हाँ, तब जाके हमारा परफेक्ट होगा। अब जो डॉट लगाना है आपको, जित ये डॉट जो होता है और जितना बड़ा साइज है, यानी पफ जितना जितना ज़्यादा चाहिए उसके हिसाब से ए डॉट और ए डॉट को आपको बढ़ाते जाना है। लेकिन नॉर्मल के हिसाब से मैं बताऊंगा आपको, तो आपको आधा आधा इंच पे ही ख़त्म कर देना है। इसमें थोड़ा सा ज़्यादा देंगे हम, ठीक है, और यहाँ पे इतना, देखिए इस तरीके से आपको पूरा निशान लगा लेना है, ठीक है। ये क्लियर हो गया आपको कि कैसे आपको पफ बनाना है। जितना बड़ा पफ होगा उतना ज़्यादा डॉट मारना है। ये नॉर्मल के हिसाब से है, आप आपके अकॉर्डिंग देख लेना है आपको कि कितना हमारा परफेक्ट होगा, ठीक है। उसके बाद इस चीज़ को थोड़ा सा क्रॉस करेंगे और इधर की साइड सेम छोड़ देंगे, ठीक है। हमारा एक क्लियर हो गया है और ये हमारा जो है मार्जिन हो जाएगा। और यहाँ पे जो है, यहाँ पे पट्टी अंदर मोड़ने के लिए, तुरपाई के लिए आपको अलग से पट्टी लगाना है, ठीक है। तो वो बराबर और परफेक्ट आएगा आपका ब्लाउज। और हम गले की कटिंग कर लेंगे, ठीक है। हमने गला की कटिंग कर दिया है पूरा परफेक्ट तरीके से। अब गला जो ये शोल्डर जो है ये आधा इंच इधर मार्जिन जाएगा और आधा इंच इधर मार्जिन जाएगा, तो ये अपने आप ये शोल्डर जो है वो कम हो जाएगा और इसमें आपको शोल्डर भी नहीं उतरेगा। परफेक्ट तरीका होगा, ठीक है, ये बनाने का और Blouse cutting करने का। अब आपको क्या करना है कि आर्म होल की यहाँ पे डीप देने के लिए, यहाँ पे जो होता है ना फ्रंट के पल्ले में यहाँ पे डीप गहराई देने के लिए, तो आपको सिंपल तरीका बताऊँगा। ये बैक का पल्ला लेना है और इसको ऐसा रखना है, देखिए इस तरीके से यहाँ से ऐसा रखना है, ठीक है, ऐसा समझिएगा ठीक से एकदम। और इसको हम इस तरीके से निशान लगाएंगे, यहीं से लगाएंगे, लेकिन क्योंकि ये हमारा जो पल्ला है कम काटना है, ठीक है, ऐसा। देखिए अब इसको हम कटिंग कर लेंगे।
इतना इसमें से निकाल देना है। इससे क्या होगा कि यहाँ डॉट मारोगे और ये आएगा तो ऐसा हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। और फिर बाद में यहाँ पे जो है, यहाँ पे थोड़ा सा ये छंट जाएगा। हम्म? अब हम आस्तीन की कटिंग करेंगे। देखिए इतना सारा हमारा कपड़ा बच चुका है एक्स्ट्रा में, समझे, बहुत अच्छे ढंग से मैंने बैठा दिया है। बड़ा साइज भी कटिंग कर लेंगे आप। बड़ा साइज कटिंग करने के लिए मैं बताया था कि आपको बैक की जो फोल्डिंग करना है वो इस तरीके से करना है, ठीक है, ऐसा। तो इसमें क्या होगा, पूरा सबसे शुरू से ही आपको ऐसा इस तरीके से करना है, ठीक है। बैक की कपड़े की फोल्डिंग अगर बड़ा साइज है, दो पल्ला नहीं बैठ रहा है तो इस तरीके से फोल्ड करना है। इधर बैक कटिंग कर लेना है और इसके बाद बचेगा उसमें आपको बैठा लेना है ये पल्ला और उधर से आस्तीन और बाकी चीज़ बैठ जाएगा आराम से। अगर समझ में नहीं आया तो कमेंट करना, मैं वो चीज़ भी बता दूंगा। अब हम बाजू की कटिंग करेंगे। बाजू की कटिंग करने के लिए ये हमारा काफ़ी है, ठीक है। ऐसा हम डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद इसको हम ऐसा सीधा एक निशान लगा लेंगे। ये निशान इसलिए है कि साफ़ सुथरा हमारा कटिंग हो, ठीक है। और ये बैक का पल्ला है, ये ध्यान से समझिएगा। एक निशान क्या करना है आपको कि यहाँ तीन इंच पे लगा लेना है, ठीक है। बहुत सारे लोगों की डाउट था कि आस्तीन कटिंग जो मैं एक वीडियो बनाया हूँ, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया उनमें उनको उन लोगों को पूरा साफ क्लियर नहीं दिखाई दे रहा था, तो इसमें आप समझ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा जो लंबाई है आस्तीन की चार इंच है, तो हम साढ़े चार इंच पर निशान लगाएंगे, आधा ऊपर की मार्जिन चला जाएगा, तो ऐसा निशान लगा लेंगे। और एक इंच फोल्ड करने के लिए और आधा इंच उसके अंदर फोल्ड करने के लिए, इतना हमारा आस्तीन की लंबाई कटेगा, ठीक है। मेन जो है हमारा यही है। अब समझिएगा कि यहाँ से यहाँ हमने छः इंच मापा था, तो आपको ए डॉट पे दूसरा लाइन पे यहाँ से यहाँ आपको छः इंच पे निशान लगा लेना है। फिर उसके बाद यहाँ पे जितना आप मार्जिन दोगे उतना मार्जिन यहाँ पे भी दे देना है, प्लस थोड़ा सा और बढ़ा लो, ठीक है। ये समझ में आ गया। उसके बाद हमारा जो बॉटम की गोलाई है वो बारह इंच है, ठीक है। तो हम छः इंच पे यहाँ पे निशान लगाएंगे, यहाँ पे नहीं लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे छः इंच और प्लस एक इंच उसका एक्स्ट्रा, ठीक है। अब क्या करना है कि इसको इसको ऐसा सीधा कर लेना है, ऐसा आएगा, ठीक है। और यहाँ से यहाँ हम इसको मिला देंगे, ठीक है, ये चीज़ समझिएगा। फिर यहाँ से यहाँ से ऐसा हम बाजू की गोलाई लेंगे, ये देखिए, और यहाँ से जो है हम फ्रंट, ठीक है, इस तरीके से, और इसको हम कटिंग करेंगे। अब ठीक है। और ये ऐसा आएगा और ये ऐसा करना है। क्यों ऐसा करना है वो भी मैं अभी समझाऊंगा आपको, ठीक है। ऐसा अब जब इसको आप ऐसा मोड़ोगे, ऐसा मोड़ते हो ना, ऐसा देखिए इस तरीके से, तो यहाँ पे छोटा नहीं आए, ठीक है। इसके लिए मैंने ऐसा cutting किया, देखिए इस तरीके से आएगा, तो यहाँ पे प्रॉपर मार्जिन मिलेगा, ठीक है। अब हम इसको कट का निशान लगाएंगे और पहले हम इसको माप कर बता देते हैं कि छोटा आया कि बड़ा आया। तो आप ऐसा इसको माप सकते हैं इस तरीके से। देखिए ऐसा इधर इतना मार्जिन चला गया, शोल्डर में जो मार्जिन लाएंगे वो, और इस तरीके से ये परफेक्ट आएगा, ठीक है, ये समझ लीजिएगा। अब हम फ्रंट की cutting करेंगे इसी पल्ले में। देखिए यहाँ से लेंगे, ऐसा लेके जाएंगे और यहाँ से जो दूसरा निशान लगाया है उसको ऐसा सेव कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम कट लगा लेंगे ताकि हमें पता चले कि ये फ्रंट का पल्ला है। तो ये हमारा बाजू की cutting हो गया और ये हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा हो गया है, ठीक है। ये फ्रंट का पल्ला हो गया और ये, ये फ्रंट का पल्ला हो गया और ये बैक का पल्ला हो गया। अब एक चीज़ और लास्ट में समझते जाइएगा कि ये चारों चीज़ आपको दोनों तरफ सेम जगह पे कैसे आए दोनों पल्ले में, तो इसके लिए आपको ये सुई से यहाँ पे होल गिरा लेना है, ऐसा समझिएगा। देखिए इस तरीके से। तो इससे क्या होगा कि आपको इस साइड भी समझ में आ जाएगा कि हमारे इसी जगह पे सिलाई लगाना है। अब बाकी एक कट लगा लेना है आपको चारों तरफ से, इस तरीके से आपको कट लगा लेना है परफेक्ट सभी कट को, ताकि पता चले कि हमें इतना सिलाई मारना है, ठीक है। फिर भी अगर कोई डाउट बचा हुआ है आपका तो आप कमेंट कर देना हमें, या हमारे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हो, ठीक है, कि मास्टर जी ऐसा परफेक्ट नहीं हुआ। और अगला वीडियो आपको किस पे चाहिए वो ज़रूर कमेंट करके हमें बताना, ठीक है। तो aaj ki video यहीं पे समाप्त हुआ, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।